Hi everyone, welcome to my world flower 763 tarot. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज की हमारी नई tarot card reading है, Universe apke sath hai। चलिए देखते हैं। Personal Reading के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया है, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 7405203378। इस नंबर के थ्रू आप आसानी से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी डिटेल्स आपको Personal Reading को लेकर व्हाट्सएप के थ्रू मिल जाएगी। चलिए देखते हैं यूनिवर्स डिवाइन एंजल्स बताइए। और जो भी लोग मेरे वीडियो को लेकर कमेंट करते हैं, शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, बहुत ज़्यादा मैं आकर आपके लिए अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी रीडिंग लेकर आ रही हूँ। आपकी वजह से ही इतनी अच्छी रीडिंग आप सभी को मिलती है। चलिए देखते हैं यूनिवर्स डिवाइन एंजल्स बताइए, आप उनके साथ हैं। Earth mother, feel love and comforted. Mountain, stand your ground. Traveller, move in a new direction. Water garden, connect with your emotions. Okay, आप असमंजस में हो। Peace keeper, let go of the need to need to be right. जब ज़रूरत होती है तब आप मेरे साथ होते हो। ये जो एज्यूम करते हो, यानी एक धारणा बिठाते हो कि आप मेरे साथ होते ही होते हो, एक पक्का विश्वास नहीं है, इस वजह से मैंने कहा कि धारणा बिठाते हो। आपका खुद के ऊपर विश्वास चट्टान की तरह बहुत ही ज़्यादा ऊंचा है, खरा है, वो यहाँ नज़र आता है। और क्या है? Great teacher, learn from a spiritual experience.
Winter, take care of your needs. Broken arrow, embrace the energy of peace. तो ये है आपके जीवन में, इस वजह से आपका विश्वास डगमगाता है। High priestess, harness mystic power, nice. And last है elder, see move beyond ancestor pattern. Yes yes, ये है। बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास है hermit, retreat and recharge. Okay, तो आप अपने आप को बार बार रिचार्ज करते हो। यस, मैं यहाँ ये ज़रूर कहूँगी क्योंकि आप अपने आप को पूरी तरीके से बिल्डअप करने की कोशिश करते हो, या मैं यहाँ कहूँगी कि आप अपने आप को और ज़्यादा बहुत ही तेज़ तरार, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड, एक अपने तरीके से चपड़ बनना चाहते हो, स्मार्ट बनना चाहते हो और ज़्यादा क्लेवर बनना चाहते हो। ये आपकी कोशिश लगातार होती है, इतना ज़रूर जान लीजिए। तो आप बार बार गिरते हो, उठ खड़े होते हो और आगे बढ़ते हो। तो ये बार बार कहीं ना कहीं आपको जो एक कभी-कभी निराशा मिलती है, कभी-कभी सफलता मिलती है, और ये जो आपका बार बार अप एंड डाउन्स का दौर है वो आपको कहीं ना कहीं बहुत कुछ सिखाता है। यहाँ आप प्रैक्टिकल चीज़ों में स्टेबल हो तो इमोशनल चीज़ों में थोड़ा निराश होंगे, निराश हो जाते हो कुछ वक्त के लिए, और इमोशनल चीज़ों में आप स्टेबल हो तो फिर कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी, हेल्थ इशू या फिर आपकी जो काम आप कर रहे हो वो काम अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें भी आपके साथ एक पड़ाव के साथ आती है। इस वजह से कहीं ना कहीं आपका विश्वास हमेशा एक गॉड के प्रति डगमगाया है। आपका खुद का विश्वास खुद को लेकर चट्टान की तरह मजबूत है, इतना ज़रूर मैं कहूँगी। आप अपने आप में ग्राउंडेड पर्सन हो, आपके अंदर अभिमान नहीं है, घमंड नहीं है। आप अपने आप के तौर तरीके से बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से वाकिफ़ हो कि आप कर सकते हो, आप सब कुछ कर लेंगे और आप कोई भी चीज़ को शक्य बनाने में आपकी प्रोबेबली कोशिश आपकी हमेशा रहेगी, ये आप अच्छे तरीके से जानते हो। इस वजह से आप अपने आप में बहुत ज़्यादा काबिलियत रखते हो, खुद को मानते हो कि मैं स्ट्रांग हूँ, मैं पावरफुल हूँ। इस वजह से आपके बहुत सारे काम जल्दी बन जाते हैं, इतना ज़रूर है। और हमारा सवाल है Universe apke sath hai, इसके लिए मैं आपको कहना चाहती हूँ यस, Universe apke sath hai. यहाँ आपका विश्वास कहीं ना कहीं थोड़ा इधर उधर होता है, क्योंकि आपको लगता है कि जब मुझे गॉड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो वो मेरे साथ कहीं ना कहीं होते हैं। ये आपका जवाब है, कहीं ना कहीं होते हैं। लेकिन मैं आपको कहना चाहती हूँ कि हंड्रेड परसेंट वो आपके साथ होते हैं। आपके हर एक कार्य में वो आपके साथ खड़े हैं। आपको जो कुछ भी आपको अपने पड़ाव के मुताबिक, आपके वक्त में, आपके परिस्थिति में जो कुछ भी आपके पास आ रहा है वो कर्मा की बदौलत ही है। इतना ध्यान रखें। तो आप जो अभी अपने सही रास्ते पे ऊपर, सही दिशा में एक अच्छे वे में चल रहे हो, तो फिर जो भी आपको रास्ते में अपने कर्मा मिलेंगे वो भी बहुत ही क्लीन हो जाएंगे, बहुत अच्छे हो जाएंगे। और जो भी आपके जीवन में परिस्थिति या प्रॉब्लम क्रिएट होगी वो कहीं ना कहीं एक आंसर के रूप में आपको मिल जाएगी। यानी आपकी जो भी प्रॉब्लम है, सिचुएशन है, उसका जवाब भी आपको बेहतर रूप से मिलेगा, क्योंकि अभी हाल फिलहाल की लाइफ में आप बहुत ही अच्छे कर्म करने वाले पर्सन हो। इस वजह से यूनिवर्स ये देखता है, इस वजह से आपके जीवन में जो भी वक्त के साथ कर्म आपको मिलेंगे उसको लेकर आपको ज़्यादा फिक्र नहीं करनी है। वक्त के साथ जो पड़ाव आपको मिलेंगे, जो प्रॉब्लम मिलेगी, जो दिक्कतें मिलेगी, जो परेशानियां मिलेगी, उसका जवाब, उसका सॉल्यूशन भी गॉड आपको देंगे, क्योंकि अभी हाल फिलहाल आप एक अच्छे कर्मा की ओर आगे बढ़ रहे हो, इस वजह से यूनिवर्स भी आपके साथ है, इतना जान लो। तो यस, यहाँ आपके लिए फर्स्ट कार्ड आया है अर्थ मदर। इसका मतलब ये होता है कि आप अपने कंफर्ट जोन में बहुत ज़्यादा खुश रहते हो, इतना ज़रूरी है। जो मैंने कहा, आपका विश्वास इतना चट्टान जैसा मजबूत है और आप इमोशनल बातों में, इमोशनल चीज़ों में अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखने की कोशिश करते हो। इस वजह से कंफर्ट जोन में बहुत अच्छी तरीके से खुद को बिल्डअप कर पाते हो, खुद को ग्रो कर पाते हो, अपना स्टैंड रख पाते हो और हर तरीके से आप अपने आप में एक बहुत ही स्टेबल रहने की कोशिश करते हो। ये बहुत अच्छी बात है। यानी आप अपने स्वाभिमान को बरकरार रखते हो, ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ ग्रेट टीचर, इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं आज जो मैंने कहा कि वक्त के पड़ाव के साथ आप कुछ ना कुछ नई सिचुएशन आपके जीवन में बनती है, इसकी वजह से वैसे तो कंटिन्यूसली आपके जीवन में खुशियाँ है, लेकिन कुछ चीज़ें बीच बीच में ऐसे पड़ाव आपको मिलते हैं जिसमें कहीं ना कहीं आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, थोड़ी कोशिश करनी पड़ती है, थोड़ा और ज़्यादा एक टफ आपको लगता है कि ये सिचुएशन मेरे लिए टफ है, मुझे और ज़्यादा हेल्दी कोशिश करनी पड़ेगी, इस तरीके से आप सोचते हो। तब आपको कहीं ना कहीं आपका पास्ट का एक्सपीरियंस काम आता है, ये आपने बार बार नोटिस किया होगा। तो यही है कि आप अपने आप में एक मजबूत इरादे के इंसान हो, इस वजह से आप हर तरीके से किसी भी तरह का नामुमकिन काम भी आसानी से कर जाते हो, इतना ज़रूर है। इस वजह से आपके लिए कार्ड आया है माउंटेन्स एंड विंटर, तो यस, आप अपनी ज़रूरतों का ध्यान रखते हो, आपको अपना डायरेक्शन पता है। ये ब्रोकन एरो की एनर्जी हर तरीके से आपको लागू होती है कि आपका वक्त आपको कहीं ना कहीं बहुत कुछ सिखाता है। ये बार बार आपने नोटिस किया है। कहीं ना कहीं जब भी किसी सिचुएशन में कट ऑफ होता है तो कहीं ना कहीं उससे आपको एक फ़ायदा भी होता है, ये आपने नोटिस किया होगा। बहुत अच्छी तरीके से आप ध्यान से अपनी सिचुएशन को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि आपको जीवन में जो परिस्थिति में आपको अचानक से बदलाव दिखा, इससे आपको फ़ायदा भी हुआ है। ऐसा नहीं है कि नुकसान ही हुआ है, लेकिन उससे फ़ायदा भी आपको मिला है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उससे आपके जीवन में शांति भी आई है, सफलता भी आई है। और कहीं ना कहीं जो आप मान रहे हो कि ये जो बीच में जो पड़ाव आते हैं या अचानक से फेरफार आते हैं, बदलाव आते हैं या कट ऑफ कुछ भी अचानक से एक सिचुएशन बदल जाती है, तो उसमें भी कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा मुकाम ही मिलता है। ये आपने बार बार नोटिस किया है। तो सिचुएशन चाहे कितनी भी ख़राब हो, लेकिन उसका जवाब आपके पास बहुत ही मज़ेदार और बेहतरीन और खूबसूरत होता है या प्यार भरा होता है, ये मैं ज़रूर कहूँगी। तो यूनिवर्स हमेशा apke sath hai, इस वजह से ये सब कुछ आपके जीवन में बहुत ही अच्छी तरीके से होता है। कैंसर स्पाइसेस स्कॉर्पियो की एनर्जी हंड्रेड परसेंट है, यहाँ एरीज लियो सेजिटेरियस की एनर्जी भी हंड्रेड परसेंट है। ये जो दो एलिमेंट है वो परमानेंट है, क्योंकि इस एनर्जी में आप पूरी तरीके से सक्षम हो, पूरी तरीके से एक एबल पर्सन हो, अपने आप को दृढ़ता से मानते हो, दृढ़ निश्चयी हो, मक्कमता से अपने आप को एक अच्छी कंडीशन में रखना जानते हो। ये बहुत बड़ी बात है। अपने माइंड को अच्छे तरीके से डेवलप करना जानते हो, ये भी बहुत ही ज़रूरी है और वो आप सच में कर सकते हो। यहाँ जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस की एनर्जी फिफ्टी परसेंट है, क्योंकि जो मैंने कहा अचानक से एक परिस्थितियों में बदलाव कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा ही एक हिला देता है, ये आपने नोटिस किया है। इस वजह से आप कहीं ना कहीं सोचते हो कि यूनिवर्स मेरे साथ है, ये आपका क्वेश्चन होता है अपने साथ। इस वजह से मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि आप अंदाज़ा लगाते हो कि कहीं ना कहीं यूनिवर्स मेरे साथ है, ऐसा आप अपने मन को बताते हो। एकदम दृढ़ता से नहीं मानते हो कि क्या सच में मेरे साथ यूनिवर्स है, तो फिर मेरे जीवन में इस तरीके की सिचुएशन है आखिर बनती क्यों है। लेकिन जो मैंने कहा कि आपके कर्मा आपको वक्त के हिसाब से मिलेंगे ज़रूर, लेकिन अभी हाल फिलहाल के जीवन में आपके कर्म अच्छे हैं, आप अच्छे कर्म कर रहे हैं, तो इसका सॉल्यूशन भी आपको बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएगा आपकी सिचुएशनों को लेकर। अभी आपके जीवन में जो भी सिचुएशन बनेगी, प्रॉब्लम्स आएगी, परेशानी आएगी, उसका जवाब भी आपको अभी ज़रूर मिलेगा, क्योंकि आपके अभी के कर्मा को भी साथ में देखकर ही गॉड एक खूबसूरत डिसीज़न लेते हैं, इतना याद रखिए। जिसके चलते यहाँ जो एक लास्ट एनर्जी है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन की एनर्जी, वो यहाँ आई है नॉर्मली सिक्सटी परसेंट, क्योंकि आप ग्रो करते हो, आपको बहुत कुछ मिलता है। और यहाँ लास्ट है पीस कीपर एंड एल्डर, इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं जो मैंने कहा कि आप अपने तरीके से शांति ढूंढने की कोशिश आपकी लगातार होती है और वो शांति आपको मिलकर ही रहती है। यानी आपके जीवन में स्टेबिलिटी कैसे लानी है वो आप जानते हो। इसके लिए आप यहाँ आपका जो मेन बात आपकी ये बहुत अच्छी है वो है आपका खुद के ऊपर विश्वास। चट्टान की तरह खुद को मजबूत रखने की जो ताकत है, क्षमता है, इस वजह से ही आप पावरफुल पर्सन नज़र आते हो। और जब भी कोई पर्सन अपने आप के ऊपर भरोसा करता है तो यूनिवर्स उनके साथ हमेशा खड़ा होता ही होता है, यानी यूनिवर्स उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो आपका विश्वास की वजह से यूनिवर्स हमेशा ट्वेंटी फोर आवर्स आपके साथ होते हैं और यूनिवर्स का सपोर्ट आपके लिए हमेशा होता है, इतना याद रखिए। चाहे आपके मन में बहुत ज़्यादा दुविधा हो, बहुत दुविधा है, जो मैंने कहा कि आप अपने आप से पूछते हो कि सच में यूनिवर्स को मेरी फ़िक्र है, मेरी चिंता है, इस तरीके से कहीं ना कहीं आपको दिमाग में क्वेश्चन आते हैं। लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा गहराई से सोचते हो तब आपको लगता है कि यस, यूनिवर्स मेरे साथ है, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, हर तरीके से मैं अपने आप में बेहतर बन सकती हूँ, बन सकता हूँ, इस तरीके का आपका मानना है। तो यस, यहाँ यही है कि एक अंदरूनी तौर पर आपका विश्वास बहुत ही पक्का है कि गॉड मेरे साथ है, लेकिन कभी-कभी थोड़ा इधर-उधर हो जाता है आपके विचारों में। और क्या है चलिए देखते हैं। सक्सेस, ट्रस्ट, जो मैंने कहा आपका विश्वास डगमगाता है, Choose a new direction, nice direction की एनर्जी फिर से आई है। Ask for help from others, तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको ये भी कहता है कि जब आपको जब किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलता है या किसी प्रॉब्लम का जवाब नहीं मिलता है तो आप आसपास के लोगों से ढूँढने की कोशिश करते हो तो आपको मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं आपकी भी बेहतर कोशिश है, इस वजह से गॉड को आपको आंसर देना ही देना है किसी भी हाल में। ये गॉड की खुद की ज़िम्मेदारी है कि वो आपकी ज़िम्मेदारी ले रहे हैं कि आपको कैसे, आप कोशिश कर रहे हो तो कोशिश का जवाब, मेहनत का फल तो मिलना ही चाहिए। ऐसा गॉड हर तरीके से, गॉड हमेशा अपने बच्चे को जो भी मेहनत करता है उसको फल ज़रूर देता है। तो वही है कि आपको जो भी आप मेहनत करते हो उसका फल आपको मिलता ही मिलता है। यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर हमेशा रहती है। नो, कुछ चीज़ों के लिए आपको लगता है कि ये सिचुएशन में मैंने इतनी ज़्यादा मेहनत की है, कोशिश की है, फिर भी मुझे इसका जवाब क्यों नहीं मिला है। तो इसके लिए यहाँ आपके लिए कहा जा रहा है कि अभी इस वक्त के लिए उस सिचुएशन को थोड़ा धीरज से काम लो, धैर्य से काम लो, पेशेंस से काम लो। यहाँ आपको अभी उतावल करने की ज़रूरत नहीं है या जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। आगे चलकर वही कार्य पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो अभी उसका वक्त है, तो इस वक्त को अभी शांति से पूर्ण कीजिए, शांति से गुजारिए, शांति से आगे बढ़ाइए। लेकिन उसमें आपको अभी ही जवाब चाहिए तो वो जवाब अभी नहीं मिलने वाला है। तो इसको आपको थोड़ा विश्वास करना सीखना पड़ेगा कि यूनिवर्स आपके साथ ही है, लेकिन जो जवाब आपको चाहिए वो इस वक्त हाल फिलहाल आपको नहीं मिल सकता है। वो आगे के वक्त में आपको ज़रूर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ये यूनिवर्स आपको ज़रूर कह रहा है, इतना याद रखिए। तो यूनिवर्स आपको हर तरीके से जवाब ज़रूर देते हैं, कभी-कभी देरी से ही सही, लेकिन जवाब आपको मिलता ज़रूर है, इतना याद रखिए। मेडिटेशन ब्रिंग आंसर। और कहीं ना कहीं आप एक इतने ज़्यादा प्योर हार्टेड इंसान हो कि आपको कहीं ना कहीं यूनिवर्स हर तरीके से संकेत देते हैं। आपका ये जो भी कार्य होता है या जो भी सिचुएशन होती है, जो भी परिस्थितियाँ होती है, जो भी चुनौतियाँ होती है, उसको लेकर आप जो कुछ भी कर रहे होते हो तो अंदरूनी आपको जवाब मिलता है कि ये कार्य इस तरीके से संपूर्ण होगा या ये कार्यों में इस तरीके का वक्त लगने वाला है। इस तरीके से आपका मन बहुत ही जल्दी जवाब दे देता है। तो कहीं ना कहीं गॉड आपको आंसर देते ही रहते हैं। लेकिन कभी-कभी आप जो जवाब आपको चाहिए वो अभी ही हाल फिलहाल ही चाहिए, तो आप अपने मन की बातों को इग्नोर कर जाते हो, और ऐसा आपके साथ कई बार हुआ है। लेकिन जवाब तो आपको यूनिवर्स से हर दफ़ा, हर वक्त, हर तरीके से मिल रहा है, इतना जान लीजिए। यहाँ लास्ट है अपॉर्चुनिटी। इस वजह से मैंने कहा कि आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है, कोशिश का फल हर एक पर्सन को मिलता है, इतना याद रखें। मेहनत का फल हमेशा गॉड देते ही देते हैं, ये ज़रूर है। चाहे कभी-कभी देरी हो जाए लेकिन मेहनत का फल मिलता ज़रूर है, इतना याद रखें। यस, तो कभी-कभी कुछ चीज़ों के लिए अचानक से आपके काम बन जाते हैं और कभी-कभी आपको एक ही काम करने में थोड़ा वक्त लग जाता है और वो कुछ वक्त के लिए ही होता है। आग-, आगे के पड़ाव में वो काम तुरंत ही एक आसानी से कंप्लीट हो जाते हैं, ऐसा भी होता है। तो इसका ध्यान रखें कि यूनिवर्स कहीं ना कहीं आपको हर तरीके से संकेत दे रहे हैं कि वो आपके साथ है, ट्वेंटी फोर आवर्स है, वो हर एक बातों को ध्यान दे रहे हैं, हर एक चीज़ के ऊपर ध्यान दे रहे हैं। उनको जब लगेगा कि यहाँ मुझे ऑलमोस्ट एक अच्छी ब्लेसिंग्स देनी चाहिए तो वो तुरंत दे देंगे। यहाँ वो उनको लगेगा कि अभी उन आपको कुछ ज़्यादा कोशिश करनी पड़ेगी तो वो ज़रूर आपको हिम्मत देंगे, आपको प्रेरणा देंगे, आपको मोटिवेट करेंगे, आपको और ज़्यादा मजबूत बनाएंगे, और ज़्यादा पावरफुल कैसे बना जाता है वो दूसरों से समझाएंगे, दूसरों की सिचुएशन से समझाएंगे। तो कहीं ना कहीं गॉड आपके और हमेशा ध्यान दे रहे हैं, ध्यान देते हैं और आपके ये जो आपका खुद का विश्वास है आपको गॉड के प्रति बहुत ज़्यादा नज़दीक ले जाता है और आपको अपने आप में बिल्डअप बनाता है, यानी मजबूत बनाता है। ये बहुत अच्छी बात है। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.